इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं friends कि आप दोस्तों OnePlus Nord C E three Lite five G के मोबाइल फ़ोन में आप दोस्तों fingerprint से private safe को आप कैसे ओपन कर सकते हैं, मतलब कैसे कैसे दोस्तों खोल सकते हैं। तो ये जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। चैनल पे नए हैं चैनल चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा। इसके लिए आपको जाना है OnePlus Nord C C C E three Lite five G mobile phone की सेटिंग में। सेटिंग में आकर आपको आना है नीचे और नीचे आकर आपको यहाँ प्राइवेसी पर क्लिक करना है। उसके बाद एक बार फिर से आपको यहाँ प्राइवेसी पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ private safe का मिलेगा ऑप्शन, इस पर करना है क्लिक। अगर आपके फ़ोन में पहले से दोस्तों private safe दोस्तों पहले से दोस्तों private safe दोस्तों एक्टिव है तो दोस्तों यहाँ पर आपको अपने private safe का दोस्तों पासवर्ड दोस्तों देना होगा डाल। जब आप पासवर्ड डाल देंगे तो ऊपर आपको यहाँ मिलेगा एक, एक दोस्तों थ्री डॉट का ऑप्शन, इस पर करना है क्लिक। फिर आपको यहाँ सेटिंग पर करना है क्लिक। फिर आपको यहाँ अदर अनलॉक मेथड का ऑप्शन मिलता है, इस पर करना है क्लिक। उसके बाद यहाँ आपको ऑप्शन मिल जाएगा fingerprint का। तो तो दोस्तों तो दोस्तों अगर आपके फ़ोन में पहले से fingerprint लॉक दोस्तों सेट होगा तो आप जैसे ही fingerprint वाला सेटिंग यहाँ पर दोस्तों क्लिक करेंगे तो ये सेटिंग ऑन हो जाएगा। और उसके बाद आप जो है दोस्तों fingerprint से आप अपने private safe को private safe को ओपन कर सकते हैं। आपको पासवर्ड डालने का जरूरत दोस्तों नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर आपके फ़ोन में पहले से fingerprint लॉक दोस्तों सेट अगर दोस्तों नहीं होगा तो जब आप जो है fingerprint वाला सेटिंग इनेबल करने के लिए यहाँ पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपको दोस्तों fingerprint लॉक सेट करने के लिए आपको अपने फ़ोन में कहा जाएगा। तो अगर आपके फ़ोन में पहले से सेट दोस्तों नहीं होगा तो आपको अपने फ़ोन में सबसे पहले fingerprint लॉक लेना है सेट कर। जब जब आप दोस्तों fingerprint लॉक सेट कर देंगे तो उसके बाद आपका ये सेटिंग तो उसके बाद दोस्तों आपका ये सेटिंग हो जाएगा इनेबल। और उसके बाद दोस्तों आप देखिए जैसे ही private safe में आएंगे और फिर आप जैसे ही अपने फिंगर को सेंस अपने फिंगर को सेंसर पर पर दोस्तों टच कराएंगे तो आपका private safe खुल जाएगा। इस तरीके से आप फिंगर fingerprint से private safe खोल सकते हैं।